हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों से संडे को बहुत ही स्पेशल चीज़ पे बात करने आई हूँ। हर तरफ से कमेंट आ रहा है मुझे कि मैम कोरोना इतना बढ़ रहा है तो क्या हमारे ऑफलाइन एग्ज़ाम होंगे। तो देखिए, आपको मैं एक बात बता दूँ, कोरोना तो वाकई में बहुत बढ़ रहा है। फिर से पिछले साल के मार्च की स्थिति वापस आती दिख रही है। पाँच छः स्टेट में तो कर्फ्यू जैसा माहौल है, है ना। आप भी जानते हैं, रोज़ न्यूज़ देख रहे हैं, चार पांच स्टेट में तो पूरा कर्फ्यू जैसा माहौल है। महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, तो ये सारी जो जगह है जहाँ पे बहुत ज़्यादा कोरोना बढ़ रहा है। लेकिन अभी तक ऐसा कोई भी ऑफिशियल नोटिस तो आता दिख नहीं रहा है। जैसे कि सीबीएसई जो बोर्ड है, मेन जो Cgbse बोर्ड है, उसके तरफ से भी ऐसा कोई भी अभी एग्ज़ाम पोस्टपोन का कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। हर स्टेट यही चाहता है कि बच्चों की एग्ज़ाम बहुत अच्छे से हो जाए, लेकिन कोरोना जैसे जैसे बढ़ रहा है अभी सब कुछ अनएक्सपेक्टेड है, अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि क्या होने वाला है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बोलना चाहूँगी कि देखिए, आप अपने टाइम टेबल के हिसाब से ही चलिए, यानी कि आपका अगर पंद्रह अप्रैल से एग्ज़ाम होने का है तो आप पंद्रह अप्रैल के हिसाब से ही पढ़ाई कीजिए। आप अपने पढ़ाई को बिल्कुल भी मत छोड़िए। क्या पता अगर पोस्टपोन हो जाता है, अभी तक तो ऐसा कुछ भी नहीं पता, बट अगर पोस्टपोन हो जाता है तो ये आप ही के लिए अच्छा है, आपको और थोड़ा समय मिल जाएगा। लेकिन अभी कुछ नहीं पता कि एग्ज़ाम कैंसिल होगा कि पोस्टपोन होगा या फिर ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा। अभी तक बस इतना ही क्लियर है कि जो टाइम टेबल आया है आप लोगों का एग्ज़ाम का, उस हिसाब से ही सीजी बोर्ड का एग्ज़ाम होना है। अभी तक तो यही समझ में आ रहा है। और अभी आने वाले समय में सब कुछ अनएक्सपेक्टेड है, यानी कि आप, आप कंफर्म नहीं बोल सकते कि हाँ एग्ज़ाम होगा ही, लेकिन यही मान के चलना है कि एग्ज़ाम होगा। और जैसे जैसे स्थिति और बिगड़ते अगर जाएगी, क्योंकि लोग बहुत ही ज़्यादा अब अवेयर हो गए हैं, और हमारे सीजी की बात करें तो हमारे सीजी में भी, छत्तीसगढ़ में भी बहुत ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं अचानक से, तो ये लापरवाही की वजह से हो रही है। तो मैं बस यही बोलना चाहूँगी सारे बच्चों से कि आप ये सारी चीज़ों में थोड़ा सा कम ध्यान दीजिए। आप बस यही सोच के चलिए कि आपके पच्चीस दिन बचे हैं और आपको वो तैयारी बहुत अच्छे से करनी है। आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी रखिए। आप एग्ज़ाम पोस्टपोन हो या कैंसिल हो या ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो, ये सब में मत पढ़िए। आप, आप सिर्फ अपनी तैयारी रखिए, क्योंकि ये सब जब आप सोचते हो तो आप अपनी पढ़ाई को छोड़ के दूसरी चीज़ों को सोचने लग जाते हो, जो कि आपके लिए डिस्ट्रैक्ट का, मतलब आपके दिमाग को डिस्ट्रैक्ट करती है, आपको पढ़ाई से पीछे कर देती है।
इसलिए मैं आपको बस इतना ही कहना चाहूँगी कि आप ये सारे जो news है या स्पेशली यूट्यूब में कुछ चैनल्स ऐसे हैं जो वो जानबूझ के इस तरीके के news देते हैं बच्चों को ताकि वो तुरंत वो वीडियो देखे, है ना। तो मैं आप लोगों से ये बोलना चाहूँगी कि अभी ऐसा कुछ भी नहीं नोटिफिकेशन आया है। अगर ऐसा कुछ भी होता है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ऑथेंटिसिटी के साथ, मतलब पूरे हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ मैं बताऊंगी कि क्या होगा, यानी कि एग्ज़ाम हो रहा है नहीं हो रहा। अभी तक तो यही मान के चलते हैं हम कि एग्ज़ाम हो रहा है, क्योंकि सीजी बोर्ड हायर ऑफिशियल्स की तरफ से भी मैंने कंफर्म करने की कोशिश की है कि सर कैसे एग्ज़ाम पोस्टपोन होने का कोई चांसेस है क्या। तो अभी तक यही खबर मिली है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होने के कोई चांसेस नहीं है, एग्ज़ाम ऑनलाइन होने के भी कोई चांसेस नहीं है, आपका ऑफलाइन ही एग्ज़ाम होगा। सारे जो तैयारियां चल रही है वो ऑलरेडी तैयारी शुरू हो चुकी है, तो इसलिए आप ये सारे news को बिल्कुल अवॉइड करिए, ध्यान मत दीजिए। आपसे बस यही रिक्वेस्ट है, आप सिर्फ पढ़ाई कीजिए। पच्चीस दिन बचा है, मतलब दिन एकदम रेत जैसे मुट्ठी में रेत होती है और निकलते जाती है, बिल्कुल वैसे ही निकलता जा रहा है समय। समय अब बहुत कम है आपके पास। आप बस ये कीजिए कि आप टाइम टेबल फॉलो कीजिए, अपना जो आप पढ़ने बैठे हैं उसमें फोकस होके अपने पढ़ाई कीजिए और ये सब फालतू की चीज़ों पे बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। आपका एग्जाम अभी तक तो तय है कि होगा ही होगा। इसीलिए ये जो जो यूट्यूब में स्पेशली कुछ चैनल्स ऐसे हैं जो news दिखाते हैं कि यहाँ पे लॉकडाउन हो गया, वहाँ पे लॉकडाउन हो गया,
ये सारी जो news चैनल्स है, मतलब कुछ तो ऐसे भी चैनल है जो news चैनल नहीं है लेकिन news के जैसे आपको शो करते हैं, तो इन सब का कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। इन, इन इन्होंने क्या करना है, इन्होंने बस अपना वीडियो डालना है और इनका वीडियो बस चलना चाहिए, इनका बस यही इंटेंशन रहता है। इसलिए मैं आप बच्चों को बस यही बोलना चाहूँगी कि आप इस पे बिल्कुल ध्यान ना दीजिए, आप सिर्फ अपना पढ़ाई पे फोकस करिए, क्योंकि इनने इनने क्या करना है, इनने आपसे कोई मतलब नहीं है। इन्होंने क्या करना है, इनको अपना वीडियो डालना है, बस इनका वीडियो चलना चाहिए। बाकी आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, आपके मन में क्या चल रहा है, इनसे इनको कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन मैं आप स्टूडेंट्स को समझती हूँ, स्टूडेंट्स के अंदर अभी क्या घबराहट चल रही होगी उस चीज़ को मैं फील कर सकती हूँ। इसलिए मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगी कि आप ये सब जो भी बेकार की खबरें हैं कि स्कूल बंद हो रहा है, कॉलेज बंद हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, यहाँ लॉकडाउन हो रहा है, फलाना ढिमकाना, ये जो भी चीज़ें news में आती हैं स्पेशली इनको बिल्कुल ध्यान ना दीजिए, क्योंकि सीजी बोर्ड की तरफ से ऑफिशियली कुछ भी नहीं कहा गया है।
तो इसीलिए आप बिल्कुल ये क्लियर कर लीजिए कि आपका एग्जाम होगा, क्योंकि सीजी बोर्ड थोड़ा ना थोड़ा सीबीएसई को फॉलो करता है। तो सीबीएसई अभी तक ऐसा कुछ भी नोटिफिकेशन नहीं आया है Cgbse बोर्ड में भी कि एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है, जबकि वो तो और अपना अपडेट दिए जा रहे हैं कि जल्दी जल्दी वो प्रैक्टिकल निपटा रहे हैं और जल्दी जल्दी वो जो तैयारी है वो जल्दी जल्दी करवा रहे हैं, यानी कि वो एग्ज़ाम लेंगे ही लेंगे Cgbse बोर्ड। तो सीजी बोर्ड भी बिल्कुल उसी तरीके से पैटर्न फॉलो करती है और सीजी बोर्ड भी अभी तक इतना ही मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम होगा यानी होगा, वो भी ऑफलाइन होगा, आपके स्कूल में ही होगा, आपका सेंटर चेंज नहीं किया जाएगा। दूसरे स्कूल से टीचर्स ज़रूर आएंगे क्योंकि एक स्कूल के टीचर्स काफ़ी नहीं हो पाते हैं, ज़्यादा टीचर्स की ज़रूरत होती है। आप बहुत सारे क्वेश्चन है बच्चों के कि कॉपी कहाँ चेक होने जाएंगी, तो कॉपी आपकी बिल्कुल बोर्ड में ही चेक होंगी, यानी कि जो बोर्ड के लोग, जैसे जो टीचर्स अपॉइंट किए जाते हैं बोर्ड के तरफ से बुलाए जाते हैं, वही चेक करेंगे और आपका हो सकता है एक आध महीने में रिजल्ट भी आ जाए। तो आप बिल्कुल ये सोच के चलिए कि आपका एग्ज़ाम होना है, ये तो बिल्कुल मानिए ही मत कि आपका एग्ज़ाम ऑफलाइन ऑनलाइन होगा। ये सब ये सब अफवाहों में मत पड़िए क्योंकि इससे आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है और अल्टीमेटली आपका टाइम लॉस होता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है अभी आपका टाइम, क्योंकि बहुत कम समय बचा है और टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि अपना टाइम को बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए, ये सब फालतू के कचरे में मत पड़िए क्योंकि इन्होंने कुछ करना नहीं है, इन्होंने बस आपको न्यूज़ देनी है, आपके माइंड को डिस्ट्रैक्ट करना है। तो मैंने कल भी बोला था अपने वीडियो में, टाइम टेबल वाले वीडियो में, जिसमें मैंने आपको बताया कि अच्छे से टाइम टेबल को फॉलो कीजिए, तो वो टाइम टेबल वाला वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए। अपने हिसाब से थोड़ा बहुत चेंज करना है तो चेंज कर लीजिए, लेकिन बस मैं एक भी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप पढ़ाई शुरू कीजिए, पढ़ाई कीजिए, बाकी ये सब चीज़ों में बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। बच्चे थैंक यू सो मच. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हल्का लगा हो थोड़ा, तो अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दीजिए जो कंफ्यूज्ड है। और एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियोस देख लीजिए, important question, sample paper, solution सब कुछ आपको मिल जाएगा, प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन। और वेबसाइट को एक बार जाके ज़रूर चेक कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए हुए हैं, टेलीग्राम का, इंस्टाग्राम का, जहाँ पे भी मैसेज करना चाहे दिल खोल के मैसेज कीजिए, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए। Thank you so much, bye bye.